आजाद भारत के पहले वोटर मास्टर श्याम सरन नेगी का शनिवार सुभैन निधन हो गया। हिमाचल प्रदेश के किनौर जिले के कलपा के रहने वाले श्याम सरन नेगी ने 106 साल की उमर में दुनिया को अलविदा कह दिया। दल्चस्प बात ये है कि मौट से दो दिन पहले भी वो हिमाचल प्रदेश विधान सभाचुनाओं के लिए मद्दान करके गए। श्याम सरन नेगी ने देश के पहले आम चुनाओं में पहला वोट डाला था और तब से वो कभी भी वोट डालने का मौकार नहीं चुके थे। आजाद भारत को उसका पहला मत्ताता मिलने की कहानी भी काफी दिल्चस्प है। देश में फरवरी 1952 में पहला लोगसभा चुनाओं हुआ था। लेकिन किन नौर में भारी हें पात के चल थे पांच महीने पहले सितंबर 1951 में ही चुनाओं हो गए। पहले चुनाओं के समय शाम सरन नेगी किन नौर के मुरंग स्कूल में टीचर थे। और चुनाओं में उनकी ड्यूटी भी लगी थी। उन्हें वोट देने का भी काफी शौक था। उनकी ड्यूटी शौंग ठॉंग से मुरंग तक थी जबकि वोट कलपा में था। इसलिए उन्होंने सुबह वोट दे कर ड्यूटी पर जाने की इजाज़त मांगी। और सुबह सुबह मदान करते ही इतिहास बन गया। और मास्टर शाम सरन नेगी आजाद भारत के पहले मदाता बन गये। स्वतंत्र भारत के पहले मदाता के तौर पर मशूर नेगी को भारतिय लोकतंत्र का लिविंग लिजन भी कहा जाता था। जीवन के 106 बसंद देखने वाले नेगी ने 34 बार मदान किया था। बैलेट पेपर से EVM का बदलाओ भी देखा और लोगों को भी मदान करने के लिए खूब जाग रुकिया। बिरो रिपोर्ट, इंडिया अहेड।